पाइन्टियल मार्केट्स में, मतलब दलाल स्ट्रीट पर 15 लाख करोड का नुकसान हुआ है 24 जनवरी से आज तक, 15 लाख करोड डूबे हैं, 10 लाख करोड अडानी जी के डूबे हैं, लेकिन 5 लाख करोड उन रिटेल इंवेस्टर्स के डूबे हैं, जिनोंने इस विश्वा कर बाहर निकाल रहे हैं कि उनके खिलाफ बहुत गहन आक्षेप और आरोप है फ्रॉड के और इसलिए वो इंडेक्स में बने नहीं रह सकते हैं साथ समुन्दर पार जो जॉन्सन इलारा कैपिटल के डिरेक्टर थे जिन्होंने अडानी के फ्पो में पैसा लगाया था और पूर्व यूके के प्रधान मंतरी बोरिस जॉन्सन के भाई हैं उनको अपने पद से डिरेक्टर थे इलारा कैपिटल में उनको अपने पद से रिजाइन करना पड़ा लेकिन हिंदुस्तान में साथ समंदर पार इंस्टिउशन जो हैं आक्षेपों को लेकर चिल्तित हैं और अक्ट कर रहे हैं लेकिन हिंदुस्तान में ऐसा लग रहा है मानो जी कुछ हुआ ही नहीं हूँ सेभी से एक शब सुनाई नहीं देता है कहा है सफ आयो कहा है आरोसी कहा है मिनिस्ट्री ओफ कॉर्परेट अफेस गवर्मेंट ओफ इंडिया तो ऐसे बरताव कर रही है शुतर मुर्ग की तरह कि उन्होंने जमीन के नीचे सर कर लिया है और मानो कुछ हुआ ही नहीं तो असल 10,00,00,00 करोर अडानी जी के दूबे है लेकिन 5,00,00,00 उन रिटेल इन्वेस्टर्स के डूबे हैं जनोंने इस विश्वास से पैसा मार्केट में लगाया था कि वो मार्केट के चलते बढ़ेगा पर उनको भी झेलना पर उनका अडानी से कोई लेना देना नहीं है वो शाय सवाल की मिली भगत को तो सरकार आक्ट क्यों नहीं कर रहे है यह सवाल है क्यों से भी कुछ नहीं कर, कियोSFIO कुछ नहीं कर रहे है कहां है E.D. कहां है M.C.A., कहां है R.O.C., कोई श्ब नहीं है मोदी जी ने तो आखों पर पट्टी बांद ली क्योंकि वो तो दोस्ती नहीं भाने पर तुले हुए वो तो सदन में भी चर्चा नहीं होने देते हैं सदन को सुमवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया है लेकिन सवाल ये पूछा जाएगा कि उस रिटेल इंवेस्टर को कौन बचाएगा जो अडाने जी के कुकरमों का फल भुगत रहा है जिसके पाच लाख करोर से जादा खतम हो गया है नश्ट हो गया है मार्केट में अब अडानी जी कोई छोटी सी किराने की दुकान तो है नहीं अडानी जी मोदी जी की कृपा से इस देश के सबसे बड़े सबसे अमीर आदमी बन गए थे वो उनकी मोनापली एरपोर्ट पे हैं उनका एकाधिकार मोनोपली पोर्ट्स में हैं, उनकी मोनोपली फूड अन आगरिकल्चर में हैं, क्या गो डाउन, क्या वेर हाउसे, क्या खाने वाला तेल, सब में वो घुसे हुएं, फलों के बागान तक में वो घुसे हुएं, उनकी मोनोपली रिन्यूबल एनरजी में हैं उनकी monopoly cement में है, उनके 10 listed companies market में है, 5 odd list होने वाली थी, तो जब इतना बड़ा एक जो group होता है, और मोदी जी की कृपास इतना बड़ा बना और इतनी जल्दी से विक्सित हुआ group है, जब डूपता है, तो वो सब को ले डूपता है, ये economy को ध्वस्त करने की कूबत रखता है, और ये बात, Dow Jones, S&P जैसे लोग, City Group जैसे लोग, Credit Suits जैसे लोग पहचान रहे हैं, FIT जैसे लोग पहचान रहे हैं, लेकिन हमारी सरकार जो है, वो आख पर पट्टी बांदेवा और मूपे दही जमाय हुए, बैठी हुई है, तो पूछने की बात ये है कि LIC, SBI, इनसे पाल कब पूछे जाएंगे, निवेशकों ने जो पॉलिसी होलडर, 30 क्रोड पॉलिसी होलडर LIC के हैं, जिन्हों ने अपनी जिन्दगी की गाड़ी कमाई लगाई थी, उनको ये कह देना कि जी हम तो 20,000 पे आये थे, करोड पे 30,000 हो गए, जी नहीं, आपने 100 रुपे लाए थे, वो पात साल बाद 1000 रुपे हो गए, लेकिन उसके पात साल बाद वो 200 हो गए, तो आप ये सोचकर संतुष रहीगा कि 100 रुपे 200 हो गए, या ये सोचकर चिंता जताईगा कि 1000 रुपे कैसे 200 हो गए, वही काम LIC कर रहा है, जबानी जमाखर्च, SBI, 45 करोड लोग इस विश्वास से SBI, State Bank of India में अकाउंट खोलते हैं कि सरकार का बैंक है, डूबेगा नहीं, कुछ गलत काम नहीं करेगा, 81,000 करोड रुपे बैंकों ने करजा दिया है डानी जी को, जो उनके कुल करजे का मातर 30% है, और उस 30% में भी 8% तो प्राइवेट बैंक का है, और 30 30% सरकारी बैंक का है, तो सवाल ये तो पूछना बनता है ना कि हिंदुस्तान के लोगों की गाड़ी कमाई, टैक्सपेयर्स का पैसा, जो सरकारी संस्थाओं ने अडानी जी को भेट सुरूप दिया था, वो क्यों दिया था, और आज जब रीटेल निवेशक, जब छोटे चोटे निवेशक हो कि पूरी पूंजी ध्वस्त होती जा रही है, उड़ती जा रही है, ब्लड बात मचा हुआ है मार्किट में, तो सरकार क्या कर रही है, न सदन में बहस करनी के नुमती देती है, न जे पी सी कराती है, न सुप्रीम कोट के जग से कोई जांच कराती है, तो आखमूंद लेने से इसका निवारण नहीं होगा मोदी जी, क्योंकि अब वक्त है मित्रता छोड़कर कर्तव्य निभाने का, और कर्तव्य आपका हिंदुस्तानियों के प्रती है, एक अडानी जी के प्रती नहीं है, ये बात साथ समुंदर पार financial institution समझ गए, लेकिन आप की समझ में ये बात नहीं है,